नमस्कार, कैसे हैं आप? पोषण की श्रृंखला में मैं Nirdosh Kaushik वैकल्पिक चिकित्सा के अंदर आज अपोषण के विषय में, अंडर न्यूट्रिशन के विषय में आपको कुछ बताने जा रही हूँ। पोषण का हमने चार पार्ट में किया था, सुपोषण, कुपोषण, अत्यधिक पोषण और अपोषण। तीनों का मैंने आपको बताया। अब मैं बताना चाहती हूँ कि aposhan kya h, under nutrition क्या चीज़ है। जो पोषण हमारे शरीर की आवश्यकताओं को पूरा न कर सके, यानी कि जो भोजन है हमारे शरीर की आवश्यकता व आयु के अनुसार हमारी वृद्धि न कर सके, कोशिकाओं की टूट फूट को न रोक सके, हमारे शरीर के अंदर वो गुण पैदा न कर सके कि जिससे हम स्वस्थ रहें, मजबूत रहें, दुरुस्त रहें, वो हमारा अपोषण कहलाता है। और जब हमारे अंदर अपोषण होता है तो हम बहुत ज़्यादा आलसी, चिड़चिड़े हो जाते हैं, स्वास्थ्य गिरने लग जाता है हमारा। ये क्यों होता है कि आहार की कम मात्रा यदि हम लेते हैं तो हो जाता है। मित्रों, कोई भी नहीं चाहता कि वो जानबूझकर भूखा रहे, लेकिन कुछ परिस्थितियां ऐसी होती हैं कि हमारे पास आहार नहीं होता उचित मात्रा में खाने के लिए, तो हम कुपोषित हो जाते हैं। दूसरा है पौष्टिक व गुणयुक्त आहार की कमी। हम खाते तो हैं लेकिन कुछ भी खा लेते हैं, हमारे पास सब कुछ है लेकिन हमारी खाने की कुछ आदतें ऐसी हैं कि हम कुछ भी खाते हैं और पेट भरना है बस। तो मित्रों, पहली बात तो पेट भरने के लिए नहीं बल्कि जीने के लिए, उत्तम जीवन जीने के लिए, अच्छा स्वास्थ्य प्राप्त करने के लिए और समाज में अपनी पद प्रतिष्ठा बनाए रखने के लिए, सबके प्रिय, सबके अनुकूल बने रहने के लिए हम भोजन करेंगे तो स्वस्थ रहेंगे, प्रसन्न रहेंगे, खुद का भी कार्य कर पाएंगे और दूसरों को भी प्रसन्न रख सकेंगे, दूसरों के भी काम आएंगे। तो जिंदगी तो वही जिंदगी है जो सभी के काम आए। कभी ये ना हो कि हमें कोई कहीं गिरे पड़े हैं उठा रहा है और कई कह रहे अरे ऐसे जीवन से क्या है, उस जीवन से अच्छा है कि हम क्या करें, उचित पोषण लें, पोषण के विषय में जानकारी लें। तो इसमें हम बताते हैं कि लक्षण क्या है स्वास्थ्य का गिरना। सबसे पहले क्या है, जब हम अपोषित होते हैं तो हमारा स्वास्थ्य गिरने लग जाता है, पीलापन आ जाता है रंग में, दांत कमजोर होने लग जाते हैं, मांसपेशियां हिलने डुलने सिकुड़ने लग जाती है।
और चक्कर, बेचैनी, कुछ भी रोग हमें दिखाई देने लगता है। हमारे अनेक रोग हमें लगना शुरू हो जाते हैं। जब हम रोगी रहेंगे तो फिर क्या खाना, क्या पीना, क्या पहनना, क्या ओढ़ना, कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा और हमारा शारीरिक विकास भी रुक जाएगा। जितनी हमारी लंबाई, जितनी हमारी ग्रोथ होनी चाहिए वो नहीं होगी। और क्या होगा, आलसी हो जाएगा व्यक्ति, कमजोर हो जाएगा, क्षीणता आ जाएगी उसके अंदर। ऐसे में विचारहीनता भी आ जाती है, अच्छे विचार नहीं आते, डिप्रेशन में हम बहुत हो जाते हैं, सोचते हैं बस जीवन बेकार है, ये दुनिया भी बेकार है, कुछ भी नहीं है इसमें। क्या ऐसा है? नहीं, ये दुनिया भी अच्छी है, आप भी अच्छे हैं, इसमें बहुत कुछ है, बस नजरिया बदलिए। क्या करना है? केवल हमें खुद को ही तो स्वस्थ रखना है। क्यों ना रखें? परमात्मा ने हमें अच्छा जीवन दिया है, मानव जीवन। कहते हैं बुद्धि और विवेक तो केवल मनुष्य के पास ही होता है, खाने को तो पशु भी पेट भरते हैं, उन्हें क्या पता होता है कि क्या खाना है, लेकिन वो भी वनस्पति खाते हैं तो सोच कर समझ कर जो उनके लिए उपयुक्त नहीं होती उसे छोड़ लेते हैं। तो हम क्यों ना इस श्रृंखला में, इसमें जागरूकता लेकर आए। बच्चों में क्या लक्षण होते हैं अपोषण के? कि प्रोटीन कैलोरी वाला जो कुपोषण है, या तो इसकी अधिकता हो जाती है या न्यूनता हो जाती है, तो इसे पीसीएम रोग कहते हैं। ये रोग हो जाता है, क्वाशियोरकर हो जाता है, मैरेस्मस रोग हो जाता है, सूखा रोग हो जाता है, जिसमें बच्चा बिल्कुल मांस घट जाता है, खाल चिपक जाती है शरीर के साथ, और फिर उसके लिए डॉक्टर्स की सलाह लेनी पड़ती है। तो क्या हमें ऐसा ही जीवन जीना है? नहीं। उठिए, जागिए, चलिए मेरे साथ एक कदम। हमें पोषित बनना है, सुपोषण बनकर अपना तो दूर समाज का भी कार्य करना है। निराशा नहीं लानी, आशावादी बने रहना है। इसी उम्मीद के साथ कल फिर मिलेंगे। मैं कल गर्भवती महिलाओं को कुछ जानकारी देना चाहूँगी। सो धन्यवाद।